हालो विवार्स परकाम टुकसंस किचन में हूँ वंदिना और आज मैं बिना रही हूँ यह बिल्कुल स्ट्रेट स्टाइल गा वेट चौमिन जो देखर कि आपको बिल्कुल पर्फेक्ट लग रहा होगा यह बहुत ही मौथ वाटरिंग बना है बहुत ही टैम्टिंग बना है और बहुत डिलिशस भी है शुरू करते हैं हम रेसिपी को वीडियो पसंद आए तो लाइक को श्राय कर दीजिगा बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि आने वाली सारी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिंटा रहे है और आपसे कोई भी मेरी रेसिपी मिस नहीं होगी और अगर पहली बार मेरे चनल पर आए तो सबसे पहले ताप मेरे चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए शुरू करते हैं हम यह वेज चौमिन बनाना या फिर वेज नोडल बनाना वेज नोडल और चौमिन बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक बड़ा शुमला मेर्च और एक बड़ा प्यास लंबे साइस में कट कर लिया है दो चमच कटा हुआ लासुन और गारलिक एक गिंचली को स्लिट किया है और यही पर है दो चमच अध्रक और जिंजर कटा हुआ नोडल के लिए यहाँ पर मैंने स्पैगेट के लिया है 300 ग्राम्स आपके पास जो भी नोडल अवेलेबल है उसे आप यूज कर सकते हैं नोडल को बोईल करना है तो यह मैंने वन लीजर वाटर को बोईल होने के लिए रख दिया था और इसके अंदर मैंने एट कर दिया है वन स्पून सॉल्ट या फिर अपने टेस्क के अपॉर्डिंग भी आप एडजस कर सकते हैं जैसे ही पानी में बोईल आता है इसके अंदर मैंने स्पैगेटी को तोड़कर के डाल दिया है आप चाहें तो इसे पूरा भी बोईल कर सकते हैं बर बच्छों उखाने में एजी हो जाए इसलिए मैंने इसे तोड़कर के डाला है इसे स्टेश पर जब आप इसे बोईल कर रहे होते हैं तो यह बहुत जल्दी एक दूस्टे से स्टीक हो जाती है इसलिए हम इसे फोक या स्पून के हैप से बीच-बीच में चलाते रहेंगे ताकि एक दूस्टे से चिपके नहीं जब इसे बोईल कर रहे हैं तो यहाँ प कोकिंग प्रोसेस तब भी होगी जब हम इसे फ्राइब करेंगे तो आधा भी पकाएंगे और आधा यह उस वक्त पक जाएगा जब इसे फ्राइब कर रहे होंगे और स्पगेटी को कुक होने में यानि की बॉइल होने में पांच मिनट लगता है आप कोई दूसरा नूडल ले रहे हैं तो हर नूडल को बॉइल करने का जो प्रोसेस है वो तो सैम है बट कुकिंग का जो टाइमिंग होता है वो डिफ्रेंट होता है तो आप इसे इस तरह से कर सकते हैं नूडल काफी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है और ट्रांस्पेरेंट होने लगा है पूरी दर से कुप नहीं हुआ है अगर आप इसे दबाएंगे तो यह आसानी से अपने हाथों में दबने लगेगा इसे स्टेश पर मैंने गेस को बंद कर दिया है और जो इसक बिल्कुल फ्रीच का पानी भी आप यूज कर सकते हैं और इसे एक दो बार वाश करने के बाद हम इसमें थूड़ा सा कोकिंग ओली डाल देंगे ताकि यह एक दूसरे से चिपके नहीं बिल्कुल खिले खिले नूडल्स रहे हैं अब देख सकते हैं यहां पर बिल्कुल अ नूडल में और अगर आप चाहते हैं कि इस नूडल को आप बाद में यूज करें तो आप इसे एटाइट कंटेनर में डालगा कि फीज में स्टोल करके भी यूज कर सकते हैं एक दो दिन तक यह नूडल एज़िज रहता है एक पेंग को मैंने गर्म किया नॉनस्टिक पें शिम्ला मेर्च और कैपसिकम जो हमने काटकर के रखा हुआ था कैपसिकम आप यहां पे सारे कलर जो ग्रीन यलो और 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 अरंज आती है वो डाल सकते हैं बट मैंने ग्रीन मेरे पास अवेलेबल था सो वही यूज किया है हाई फ्लेम पर हमें इसे कुक करना है दो मिनेट के लिए ताकि यह सोते हो जाए ओवर कुक हम इन वेजटेबल को भी नहीं करेंगे क्योंकि चंकी ही अच्छी लगती है यानि कि आधी कच्छी होनी चाहिए और दो मिनिट के बाद मैं इसमें स्लिट की हुई ग्रीन चिली को डाल दोंगी यह जो ग्रीन चिली है यह थूड आप आप साथ ट्रांस्लूसेंट हो गया है और जो हमारी कैप सिकम है शिमला मेर्च यह थोड़ी कुक हो गई है अब हम इसमें डालेंगे हमारे जो केचप और सोसें वह हमें इसके अंदर डालना है जो इसकी टेस्ट को बिल्कुल चेंज कर देंगे तो यहां मैं डाला है लिए पार जाउस ते सब्खेश तू स्वाइट। सुस तू इसकी बिल्दी तो लिए टर्क चेंज और डालेंगे लाजास्ताने चट्णी है इसकी रेसेपी आप मैरे चैनल पर डिसक्रिप्शन बॉक्स में भी देख सकते हैं और चैनल पर वी जाका किशिक कर सकते हैं इस हमारा ब्लैक पेपर पाउडर बस सारी चीज़ों को हम अच्छे से टॉस कर लेना है अच्छे से मिक्स कर लेना है फ्लेम को हाई रखना है आपको कुछ सेकेंड के लिए ही इसे सोते करना है टोस करना है और इसे के बाद में अब जाता है आपका नूडल जो हमने भी बोईल किया था और हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे टोस करेंगे हाई फ्लेम पर सो आप देख सकते हैं मैं टोस कर रही हूँ यहाँ पर हमारा स्ट्रीट स्टाइल चाउमिन और वैज नूडल बेलकुल वही स्टाइल है वही टेस्ट है और बहुत डिलिशस दिख भी रहा है और हम इसे दो मिनिट के लिए टोस कर लेंगे अच्छे से हाई फ्लेम पर कुक करना है हमें थोड़ा इजी हो जाए तो आप इसे फोक से या स्पून से भी मेक्स कर सकते हैं जिस तरह से मैं भी कर रही हूँ अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा सॉल्ट इस पर टेस्ट और साथ में मैं या पर थोड़ा सा अजने मोटो डाल रही हूँ अगर आप नहीं खाते हैं तो आप इसे बिल्कुल स्कीप कर सकते हैं यह ऑप्शनल है जो मैंने हाफ स्पून एट किया है हम इसे लास्ट मेक्स कर लेते हैं और यह बिल्कुल रेडी है सार्व करने के लिए बहुत डैलिश बना है खुशबू इसकी बिल्कुल वैसी आ रही है जैसा कि हम मार्केट में खाते हैं स्ट्रीट में खाते हैं अगर फ्रेंड्स पेली बार मेरे चोनल पर आएं तो सबसे बिले तो आप मेरे चोनल को सब्सक्काइब कर लीजए अगर रेस्पी आपको पसंद आए न तो प्लीज लाइक और श्रय करना बिल्कुल भी मत भूलना बेल आइकन को हिट कर देना ताकि आने वाली मेरी सारी य अगर कर दो सारी पाली मेर्ञ कर दो सबस्ते हाने आज तो सी तो कर दो कर दो से घर रूप आपको आए जफर आएक आपकोईग उॉबस्सारा मेरी से बिलshies